सो गाइस, Qualcomm का Snapdragon 8 Gen 1 ये जो प्रोसेसर है ये दोस्तों Qualcomm का अभी तक का सबसे ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर है। लेकिन दोस्तों इस प्रोसेसर के साथ में जो भी फ्लैगशिप स्मार्टफोन मार्केट में आए हैं उन सभी में एक मेजर प्रॉब्लम देखी जा रही है जो कि है इसमें heating issue. 8 Gen 1 जो प्रोसेसर है उसके सभी स्मार्टफोन में Heating issue देखने को मिल रहा है और इसको सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ रहा है स्मार्टफोन मेकिंग कंपनियों को, या तो यहाँ पर अच्छा कूलिंग सिस्टम देना पड़ रहा है या फिर यहाँ पर दोस्तों उसमें थर्मल थ्रॉटलिंग करनी पड़ रही है। थर्मल थ्रॉटलिंग जिन लोगों को नहीं पता उनको बताना चाहूँगा, थर्मल थ्रॉटलिंग में क्या करते हैं कि जो सीपीयू की जो क्लॉक स्पीड होती है उसको कम कर दिया जाता है। सो गाइस, यहाँ पर ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है 8 Gen 1 के साथ में। अब यहाँ पर दोस्तों लेकिन ये जो प्रॉब्लम है ये अंग देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ पर दोस्तों 8 Gen 1 का टाइम खत्म हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों इसकी फैमिली में इसका एक बड़ा भाई और एक छोटा भाई आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ जो Qualcomm Snapdragon है इसके Upcoming Processor के बारे में, जहाँ पर दोस्तों एक प्रोसेसर होने वाला है 8 Gen 1 Plus और दूसरा प्रोसेसर यहाँ पर होने वाला है जहाँ तक उसका नाम होगा वो 7 Gen 1 होगा। अब दोस्तों इसका एग्जैक्ट नाम तो नहीं पता बट हाँ 7 Gen 1 हो सकता है। तो चलिए वन बाय वन इनके बारे में हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। सो गाइस, यहाँ पर 8 Gen 1 की जो Heating issue है उसके पीछे जो मेन रीजन है वो दोस्तों यहाँ पर उसकी सैमसंग की 4nm टेक्नोलॉजी। अब यहाँ पर दोस्तों इसी को रिजॉल्व करने के लिए अब जो 8 Gen 1 Plus आएगा वो यहाँ पर सैमसंग की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड नहीं होगा, वो यहाँ पर होगा TSMC की 4nm टेक्नोलॉजी के बेसिस पर। तो यहाँ पर Heating issue दोस्तों यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। और इसके अलावा दोस्तों इसमें जो मेन चीज़ देखने को मिल रही हो यहाँ पर ये है कि इसकी जो क्लॉक स्पीड है उसको दोस्तों यहाँ पर कम कर दिया जाएगा, उसको अंडर क्लॉक कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों अब अंडर क्लॉक होने की वजह से इसकी परफॉर्मेंस डाउनग्रेड होनी चाहिए, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो बेंचमार्क स्कोर निकल के आया वो दोस्तों यहाँ पर 8 Gen 1 से ज़्यादा निकल के आया। तो डेफिनेटली दोस्तों परफॉर्मेंस के मामले में 8 Gen 1 Plus यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है as compare to 8 Gen 1। तो यहाँ पर दोस्तों अब बाकी देखते हैं कि इस, ये प्रोसेसर जब आता है तब एक्चुअल परफॉर्मेंस क्या देखने को मिलती है। सो गाइस, बात करें इस 7 Gen 1 के बारे में तो ये जो प्रोसेसर रहेगा यहाँ पर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा स्टेबल प्रोसेसर रहने वाला है, काफ़ी स्टेबल परफॉर्मेंस आपको देगा। प्राइस भी दोस्तों काफ़ी अच्छे इसमें हमको देखने को मिलेगी। और यहाँ पर दोस्तों ये जो इस प्रोसेसर रहेगा ये दोस्तों यहाँ पर यूज़ किया जाने वाला है नथिंग फोन 1 के अंदर। दोस्तों यदि आप लोग को याद हो मैंने आपको बताया था कि जो नथिंग जो स्मार्टफोन वो यहाँ पर डेफिनेटली Qualcomm के प्रोसेसर के साथ में आने वाला है, और यदि वो Qualcomm के प्रोसेसर के साथ में आ रहा है तो डेफिनेटली Qualcomm का एक नया प्रोसेसर ही उसके अंदर डाला जाएगा। और यदि हम बात करें यहाँ पर 8 Gen 1 या फिर 8 Gen 1 Plus की तो उनकी प्राइस काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, लेकिन जो नथिंग फ़ोन है वो यहाँ पर दोस्तों एक एग्रेसिव प्राइस पे आने वाला है। तो डेफिनेटली इसके अंदर आपको जो Qualcomm की 7 सीरीज आने वाली है, मतलब कि 7 Gen 1 प्रोसेसर आने वाला है, वो इसके अंदर देखने को मिलने वाला है।
अब कैसे पर बात करते कि आखिर ये प्रोसेसर कब आएंगे और इन प्रोसेसर के साथ में जो स्मार्टफोन आएंगे वो आखिर कब आएंगे। तो दोस्तों यदि आपको याद होगा मैंने पहले भी वीडियो में बताया था कि जो Qualcomm Snapdragon अपने नए प्रोसेसर लाने वाले और ये प्रोसेसर दोस्तों यहाँ पर मई के लगभग मिड मई के समथिंग में आपको देखने को मिल जाएगा और स्मार्टफोन जो है वो मई के एंडिंग तक यहाँ पर दोस्तों आने शुरू हो जाएंगे। और मैंने ये भी बोला था कि नथिंग फ़ोन जो आएगा वो दोस्तों यहाँ पर आने वाला समर सीजन में, तो वही दोस्तों इसी के आसपास या तो एंड ऑफ मई या फिर जून के टाइम पे हो सकता है नथिंग फ़ोन वन हमको देखने को मिलेगा। सो गाइस यहाँ पर इतना ही इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेशन भी आपको जरूर पसंद आई होगी। तो आपसे मिलता हूँ दोस्तों मैं अगले वीडियो में, तब के लिए बाय बाय।